Hello everyone, welcome back to my channel. हलवे तो आपने बहुत खाए होंगे, बहुत सारे हलवे हमारे देश में बनाए जाते हैं। आटे का हलवा, सूजी का हलवा, मूंग दाल का हलवा, बेसन का हलवा, लेकिन इन्हीं में एक नया और अलग सा हलवा आज हम आपके लिए लेकर आए हैं, वो है बाजरे का हलवा। ये बनाने में दूसरे हलवे की तरह से ही होता है। इसको बनाने के लिए हमने लिया है एक पैन को गरम करके उसमें हमने थोड़ा सा घी ले लिया है। यहाँ पर घी मैंने एक बड़ा चम्मच लिया है और एक कटोरी से थोड़ा सा कम बाजरे का आटा लिया है। घी की मात्रा हम अपनी इच्छा के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन हम इतना ध्यान रखें कि जिस तरह से आटा पूरी तरह से उसके अंदर घुल जाए, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, आटे में घी की मात्रा इतनी ज़रूर होनी चाहिए। और इसके साथ ही हम इसमें एक और चीज़ ऐड करेंगे, यह है गेहूं का आटा, जो थोड़ा सा मोटा मोटा पिसा हुआ होता है और ये चक्की पर बड़े आराम से मिल जाता है। अगर आपके पास ये ना हो तो इसकी जगह पर हम दो चम्मच सूजी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल हम केवल इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि बाजरे का आटा बहुत ज़्यादा महीन होता है, बहुत बारीक होता है और हलवा थोड़ा सा दरदरेपन में हो तो वो ज़्यादा टेस्टी लगता है, तो इसलिए हमने इसमें थोड़ी सी सूजी की मात्रा मिला ली है, या फिर मोटा, मेरे पास गेहूं का मोटा मोटा पिसा हुआ थोड़ा आटा था वो मिला लिया है। तो इनको हम बिल्कुल अच्छे से भुनेंगे, धीमी धीमी आंच पर हम इसको भूनेंगे और इसको थोड़ा सा हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। जब तक कि ये घी ना छोड़ दे हम इसको भूनते रहेंगे। अब ये हमारा भुन चुका है आटा और इसमें अब हम इसके साथ ही डाल देंगे थोड़े से कद्दूकस किए हुए नारियल और बारीक कटे हुए kaju. ड्राई फ्रूट आप अपनी इच्छा के अनुसार यहाँ पर कोई भी डाल सकते हैं। वैसे तो हम बाद में भी डाल सकते हैं, लेकिन इसके साथ ही हम यहाँ पर डाल देंगे तो इनमें भी थोड़ा सा कच्चापन ख़त्म हो जाएगा और ये भुन जाएंगे। और इनके भुनने के बाद अब हमने इसमें डाल दिया है पानी। थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी डालेंगे। जिस कटोरी से हमने आटे को नापा था उस कटोरी से हमने पानी डाला तो उसमें दो कटोरी हमारी पानी की लग गई है। तो इसमें ये ना ज़्यादा पानी है ना कम है।
दो तीन मिनट के लिए हम इसको लगातार चलाते रहेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना बने और ये हमारा आटे का हलवा लगभग तैयार होने वाला है। अब हम इसमें डालेंगे चीनी। चीनी की जगह पर हमने यहाँ पर Desi Khand का इस्तेमाल किया है, क्योंकि ये खाने में चीनी के मुकाबले ज़्यादा अच्छी होती है। तो जितना हमने आटा लिया था उतना ही हम इसमें चीनी की मात्रा डालेंगे, जो एक सही नाप होता है। अगर आप लोग ज़्यादा मीठा पसंद करते हो तो इसमें थोड़ी सी चीनी और बढ़ा सकते हैं। तो ये लीजिए, हमारा बाजरे का हलवा बनकर लगभग तैयार है और इसका देखने में ओरिजिनल कलर थोड़ा सा आपको काला लग सकता है। तो अगर आपको इसका कलर पसंद नहीं आता है तो आप इसमें थोड़ा सा खाने वाला फूड कलर डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें कोई भी फूड कलर नहीं डाला है। इसका अपना देखने में ओरिजिनल कलर भी अच्छा लगता है। तो हमारा बाजरे का आटे का हलवा बनकर बिल्कुल तैयार है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो अब हम इसको सर्व करेंगे। इसको हमने निकाल लिया है अपनी एक सर्विंग प्लेट में और ऊपर से हम इसको नारियल का बुरादा और kaju के टुकड़ों से सजाएंगे। ड्राई फ्रूट आप अपनी इच्छा के अनुसार कम ज़्यादा कोई भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी ये वीडियो होती है पूरी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें और अपने प्रियजनों में आगे भी शेयर करते रहें। तो मिलते हैं इसी तरह की अगली किसी नई इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।